आप समी को मेरा शद्धा पूर्वत नमन मैं अमिता त्यागी डियमे मोधी पुरव मेरट में हिंदी अध्यापिका के रूप में कारिरत हैं यह मेरे लिए अध्यांत गर्द का विशे है कि मैं इस पृतिष्टेत विद्याले में सन 1984 से कारिरत हूँ अपने अध्यापन कारिय की इस अविरल लियात्रा में मेरे द्वारा अनेत कारिय संपादित किये गए हैं जिसमें 20 वर्षों से अधिक CVSC की परिक्षाओं में मैंने एची के रूप में सफलता पूरवाद अपने दाइक्तों का निर्वहत किया है मैंने सब्जेक्ट एक्सपर्ट के रूप में भी कारिय किया है इसके अपरे छे सॉल्यूशन्स जिनमें सैंपल पेपर्स भी सम्मिलत है का लेखन कारिय किया है मैं विद्याले की वरिष्ट अध्यापिका होने के साथ साथ हिंदी विभागा ध्रक्षा के रूप में भी कारे रत हूँ एवं मिडल विंग की कॉडिनेटर का दाइक्तों भी बक्षू भी निर्वहन कर रही है शिक्षा के शेत्र में दयावती मोदी अकाद्मी मेरण की एक विषिष्ट पहचान है लख़क साथ एकर पूनी पड़र में विद्याले का विशाल भवन अती सुन्दर एवं हरियाली से परिपून है सुरक्षा एवं शिक्षन की दृष्टी से विद्याले के इमारत सौ पीशदे खरीव तक्ति है विद्याले निमिध्यान तथा अन्य सभी विषियों के अलग-अलग प्रियोकशालाएं है सभी प्रियोग शालाएं आधूनिक शिक्षन पत्धती पर आधारित हैं और संपूर कक्षाएं वातानों पुलित हैं विद्याले परिसर में विद्यार्थियों की सुविधा के लिए विष्व इस्तर की लाइबरी है जहां विद्यार्थि बैट कर अपनी समस्याओं का समाधान करते हैं और अपना भ्यान आरजन करते हैं विद्याले अपनी अनुभवी योग के एवं प्रेणा दाई प्रधाना चार्या डॉक्टर श्रीमती रितु दिवान जी के पुशल मार्दर्शन एवं निर्देशन में निरंप्रत नवील की तिमान इस्थापित कर रहा है यह संस्था छात्रों में गोर्वत्ता को शिक्षा प्रधान करने उत्कृष्टता की भावना जागरित करने उनके जीवन में आने वाली सभी चुनोतियों का दिर्दता से सामना करने योग्ये बनाने में पूर्तया सक्षम है यह आधुने तर्णी की शिक्षा पर आधारित शिक्षा के साथ साथ भारतिय परंपराओं और जीवन मुल्यों की सीख देते हुए सांस्प्रतिक विरासत के प्रति सम्रिद्ध करता है ताकि छात्र छात्राएं अपनी जड़ों से जुड़कर उनके आशिर्वात एवं अनुभवों से लाभानवित हो सके अकादमी के विद्यार्थी बोड़ परिक्षाओं में उतक्रिष्ट परिणामों के द्वारा विद्याले की परंपरा को बनाई हुए है ऐसी मेधावी छात्रों को प्रत्यक वर्ष उनकी शांदार उपलब्धियों के लिए पुरस्वित किया जाता है तथा नवोदित प्रधिपहाओं को प्रोचसाहित करने ये तू छात्रवित्ती भी दी जाती है विभिन प्रकार की क्रियातमाग गतिलीओं एवं प्रतियोगिताओं के किरियाणवयन से छात्रों के आत्र विश्वास में वृत्वी, शम्ता में वृत्वी, आदुनेक तकनीकी की समझ, इमानडार चरित्र का निर्माड और सम्वु में काम करने की दहाबना का विकास कुता दयावती मुदियाकाद्मी शेक्षडिक और पाठ्ठेक्रम दोनों के सर्वांगीन विकास के लिए इन गतिविदियों के मांध्यम से अपने विद्यार्थियों के जन्मजात पोशल और अव्यत्थ प्रतिभा को पोशित करने और खेलने में महत्पूर भूमिका निभा रहा विद्यालेक परिसर में छात्रों के लिए एक अंतराश्ट्रिय स्तर का स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स भी है जहां फुटबॉल, बॉलीबॉल, बस्केट बॉल, क्रिकेट, स्केटिंग, बेड्मिंटन, हादी खेलने के लिए विशेश कोर्ट की वेवस्था है क्रिकेट अकाद्मी के अंतरगर शाम की कख्शाओं में प्रशिक्षित पोच के द्वारा छात्रों को प्रशिक्षन दिया जाता है दयावती मोदी अकैडमी के छात्र छात्राएं विश्व के कोने कोने में उच्च पदों पर आसीन होकर अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा रहे हैं और विद्याले का नाम रोशन कर रहे हैं अपनी परंपराओं एवं गरीमा को अक्षुर रख प्रगति पत्पर अगरसर होता विद्याले निरंतर गतिमात है विद्याले एवब अंतर विद्याले अन्री प्रतियोगिताओं में विद्याले के जात्र अपना पर्चम लहराते हैं विश्व में सबसे कम आयू का शांदार निशानेबाज शारधूल विहान एवब अंडर नाइन्टीन क्रिकेट टीम का कैप्टन प्रियम गर्ध विद्याले के लिए प्रिणस रोध बने हैं प्रधानाचार्या डॉक्टर श्रीमती रिदु दिवान जी तथा विद्याले को समय समय पर उनके उपक्रिष्ट कार्यों के लिए सम्मानित दिया जाता रहा है इसी श्रंकला में वर्ष 2019 में रिसर्च मीडिया प्राइवेट लिमिटेड मुंबई में विद्याले की परिश्रमी प्रधानाचार्या डॉक्टर श्रीमती रिदु दिवान जी को इंटर नेशनल एजुकेशन एक्सिलेस एवार्ट से सम्मानित किया जा चुका है वर्ष 2019 के लिए ब्लाइंड विंक द्वारा बेस्ट ग्रीन केंपस एंड इंफ्रास्ट्रॉक्टर इंफ्रा-CBSC K-12 स्कूल इन नौर्थ इंडिया एजुकेशन है तु संस्था द्वारा ग्रेट लिगेसी इन एजुकेशन K-12 केटेगरी इंडियास 50 टॉप प्रेस्टिजियस स्कूल जूरी अवार्ट 2019 तथा ब्लाइंड विंक द्वारा ही रेंग नमबर एग CBSC स्कूल इन अकैडमी रेपूटेशन इन इंडियास टॉप CBSC स्कूल 2018 का पुरस्कार प्राप्त कर विंद्याले निरंतर बुद्ध कृष्टता के ओर कदम पढ़ा रहा है महुदे आज की एस भाशन में मैंने भावनात्मत बुद्धी मत्ता विशय का चयन किया है इसका कारण यही है कि वर्तमान संदर्ण में यह विशय ज्वलंत है और इससे अच्छा विशय कोई हो ली नहीं सकता आज समय की माँख है कि इस पर नई सिरे से विचार किया जाए लोहे के पेड हरे होंगे तु गान प्रेम का गाता चल नम होगी यह मित्ती जरूर आसू के कर बरसाता चल सिस्कियों और चीतकारों से जितना भी हो आकाश भरा कंकानों का हो धेर खपरों से हो चाहे पटी खरा आशा के स्वरका भार पवन को लेना ही होगा जीवित सपनों के लिए मार मुर्दों को देना ही होगा रंगों के साथो खट उडे ये अंधियाली रंग जाएगी पूशा को सकते बनाने को जावक नम पर चितनाता चल भावनात्मक ता शब्द अंग्रेजी के इमोशन शब्द से लिया गया है समवे एक भावनात्मक इस्थिती है जब मनुश्य का शरीर पुद्दीत होता है इसी अवस्था को भावना की संग्या दी जाती है क्रोध, चिंता, हर्ष, प्रसंदता आदी पुद्दीत अवस्थाएं है यह पुद्देजित अवस्था है जिसके कारण मनुश्य या इस जगत का कोई भी प्राणी अधिक मानसिक सज़क्ता के कारण प्रतिक्रिया करता है इसका अनुमान व्यवहार से लगाया जा सकता है इसमें भाव, आवेश तथा शारिनिक प्रतिक्रियाएं सम्मिलित होती है आईए अब बात करते हैं बुद्धी की आम तोर पर बुद्धी लब्धी को ही अर्थाथ बुद्धी को प्राप्त करने को ही इस जगत में श्रेश्ठ स्थान प्राप्त है अर्थाथ व्याभारी जीवन में दिल से काम ना लेकर दिमाग से काम लेना अर्थाथ बुद्धी किसी व्यक्ति के लक्षे के सही प्रकार से कार्य करने की योग्यता है जिसमें भावनाओं का सम्मेदन शीलता का कोई स्थान नहीं होता नई परिस्थितियों में समायोजन की योग्यता ही बुद्धी है यह सीखने की योग्यता है इसके अत्रिक्त फ्र्दे की कोमल भावनाओं से इसका कुछ लेना लेना नहीं है वर्तमान समय में प्रगती शीलता एवं विकास के चर्मोंकर्ष के स्थिती में हम प्रित्वी पर ही नहीं चांद पर भी प्लॉट खरीदने के विचार कर रहे हैं और कई लोगों ने तो खरीद भी लिये हैं ऐसे में जेड्यों में जीने वाले अत्यन्त व्यावहारिक व्यक्तियों का बौधित विकास का इस्तर तो अच्छी तरह बढ़ रहा है परन्ति मानवतावादी द्रिश्टी कोण वा मनुश्योचित मानसिक इस्तर तुखट रहा है मानसिक संकुचित विचारधारा मानवों के लिए हमारा संकुचित ग्रिश्टी कोण ही आत्यन्ता का विशय बढ़ रहा है महुदे वर्तमान समय में भावनाओं अर्था हिर्दे की कोमल भावनाओं के अभाव में एक नई संस्कृती ने जन्म ले लिया है और इसने पूर रूप से मनुश्यों के हिर्दे पर उनकी समेदनाव पर अधिका कर लिया है इसका नाम है जर संस्कृती जहां हम एक और पेड़ों को काट कर कंक्रीट के जंगल बना रहे हैं वही हमारे हर्दियों में भी इसी जर संस्कृती का कंक्रीट का जन्म बुरा है जहां पर कोमता पाम्रदुनता का कोई स्थान नहीं कंक्रीट के जंगल और जर संस्कृती हमारे हर्दे की जरता हमारे हर्दियों में मधूरता का अभाव कर देती हैं और वही मधूरता और संवेदन शीरता रहेत मानव समाज आज विश्यों के लिए खत्रा बनता जाना है आज जीवन में जो ठेराव आ गया है उसमें हमको क्या करना है कैसे करना है क्या ये मानव जाती के या प्रत्वी के अस्तित्त के लिए अनितू अनुकूल है या प्रतिकूल हम जो कर रहे हैं वो हमारे अस्तित्त के लिए सकारात्मक है या नकारात्मक कोई योजना नहीं बना पाता देखा जाए तो हम इसमें ध्यान ही नहीं देना चाहते हमारी तो एक ही मन्जिल है अपने लक्षे की प्राप्ति हम कठोड़ता पूर्वक अपने लक्षे की ओर आगे बढ़ते जाते हैं फिर इससे किसी का लुक्सान होता हो तो हुआ करे हमें इससे कोई मतुत है आज मनुष्य की इनी संकुचित विचार धाराओं और मानसिक संकीरता का परिणा आप सब्सक्राइब छोड़ी छोड़ी आयू के बच्चे तना ग्रहस जीवन भोग रहे हैं निशेधात्मक एवं नकारात्मक विचारों का दबाओं इतना बढ़ गया है कि ना मनुष्य किसी से सही प्रकार से रिष्टे निभा पाता है और नहीं समाज से ताल्मिन बिठा पाता है दोनुई इस्तितियां अक्तिंत दुखत है रिष्टे हमारे जीवन में रस बूलते हैं और समाज से ताल्मेल हमारे अंदर मानुविये गुड़ों को उत्पन करता है और स्रजन करता है तभी समाज आगे मर सकता है एक कल्याकारी भावना का जर्म होता है आज उसी कल्याकारी भावना का अभाव दिखाई दे रहा है वर्तुमान परिस्तितियों में आपसे और हमसे ये परिस्तितियां अच्छूती नहीं हैं आज हम सक एक दूसरे के सुख दुख में भाव नहीं ले सकते परिवार के लोग अपने सखे संबंधियों का अंतिम संसकार नहीं कर सकते संसकार करने की बाद तो दूर उन्हें अपनों का मुख देखना भी नसीब नहीं है संबूर्ण मिश्व आज त्राही त्राही कर रहा है उसका कारण क्या है क्या सूझा आपने शायद मुझे अधिक बताने की आउशकता नहीं क्योंकि सब इससे परिचित है उसका कारण है हमारी बुद्धी मत्तापूर्ण सोच जहां पर सम्वेदन शीता के लिए कोई स्थान ही नहीं है एक देश की इसी जग मान सकता विश्व शक्ती बनने की महत कांशा इस संपूर्ण घटना क्रम के लिए उत्तरदाई है इस देश की इसी जड़ मान सकता या भावनावी हीन द्रिश्टी कोण ने संपूर्ण मानव जाती को विनाश के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया आज इन इस्थितियों में मैं रामधारी सिंग दिनकर जी का उधार देना चाहूंगी हाला कि जब मैंने अपने इस भाशर का आरंब किया था तब भी मैंने रामधारी सिंग दिनकर जी की कहिता की इनी पंग्तियों से आरंब किया था क्योंकि इस भावना भी इन समाज में फिर से उनर्विजार की आमशकता है और काफी समय पहले करी गई ये पंग्तियां वर्तुमान परिस्थितियों में सतीत बैती आदर्शों से आदर्श भिड़े प्रग्या प्रग्या पर तूट रही प्रतिमा प्रतिमा से लड़ती है धर्दी की किस्मत फूट रही आवर्तों का है विशम जाल निरुपाई गुद्धी चकराती है लोविज्ञान यान पर चड़ी हुई सब्वेता अब डूबने जाती है अब डूबने जाती है जब जब मस्तिश्क जई होता संसार ग्यान से चलता है शीतलता की है रहा है ते तू यह संबात सुनाता चल वस्तों में हमें पुनर विचार करना होगा आज आवशक्ता किस बात की है हमारे घायल हमारे संतप्त हिर्दियों पर शीतलता के लेप की आवशक्ता है कोमल भावनाओं से लोगों के दुखी हिर्दियों को पर मरहम लगाने की आवशक्ता है ऐसे वातावरण में मनुश्य के तप्त एवं संतप्त हिर्दे को संतुष्टी प्रदान करने का एक मात रुपाय है हाला कि ये बहुत पहले से कभी ने भी कल्पना की अनेक दाशने भी इसके विशे में कह गए है परंतुप पुनहा क्योंकि मनुश्य की एक मनुवृत्ती है आदब है कि वो बार बार दुन जाता है उसे बार बार याग दिलाने की आवशक्ता होती है और आज जो महती आवशक्ता है वो है भावनात्मत बुद्धी मत्त महते में भावनात्मत बुद्धी मत्त शब्द को स्पष्ट करना चाहूंगी ये जो भावनात्मत बुद्धी मत्त शब्द है इसको बहुत पहले महान दाशनेक अरस्तु ने प्रयोग किया था लेकिन बात में अमेरिकी मनोवेग्यानिक डेनियल गोल्मेन ने के द्वारा अपनी पुस्तत इमोशनल इंटेलिजेंस वाई एक केंड मेटर बोर्दिन आईक्यू में विस्तरित रूप से किया गया है असल में एक शक्त जिसे हम आईक्यू कहते हैं हम उसका प्रयोग तो करते हैं पर उसे पूरी तरह बुद्धे से जोड़ देते हैं परंतु संवेदन शीर्ता दया करुणा दूसरे के दुख में हिस्सा लेना ये सब बाते भी जो कि हमारी संस्रती का अंग है आज उनको बच्चों को फिर से बताने की बच्चे तो छोड़िये मैं तो कहूंगी सभी को आज इनको अपनाने की बहुत अधिक आउशन है ये भाव, दया, करुणा, मानुवियता, सही शुर्ता आज हमारे लिए जरूरत बन गए है जरूरत ही नहीं हमारे लिए अनिवाल है हमें इने अपनाना चाहिए इसलिए आईक्यू के शप्त पर मैं फिर से आना चाहूंगी कि जिसे हम आईक्यू कहते हैं हम उसका प्रयोग तो करते हैं पर उसे पूरी तरह से बुद्धी से जोड़ देते हैं के जोगी मस्तिश्क का एक भाग है कि दूसरे भाग में यह भाहनाक्मत को त्दी बनता है जब यह दोनों भाग मिलकर काम करते हैं तब हम सुखत परिणाम की आशा भी कर सकते हैं एक पक्ष काम करेगा और दूसरा का्ष काम नहीं करेग तो भी सफलता नहीं भी सकता इसलिए दोनों का समझ्वए होना अत्यांतावशक है एक विद्यार्थी यदि शक्त प्रतिशक अंक ले आए तो हम उसका आईक्यू का इसतर जानते लेकिन उसकी भावनात्मत बुद्धी मत्ता की परक नहीं कर सकते जीवन में अच्छे अंक लाना ही सब कुछ नहीं होता क्योंकि विद्यार्थी जीवन के बार जब व्यावसाई, पारिवारिक और सामाजिक जिम्मेदारियों से उसका सरोकार होगा तब हमें आशा के अनुरूप परिराम नहीं बुलेंगे क्योंकि भानात्मक बुद्धी मत्ता में वो कितना आगे है ये सामंजस से भी उसे बिठाना होगा जो कि शिक्षा प्रह करते समय उसे नहीं किया या यू कहे उसे सिखाया नहीं गया उसके जीवन का तो एक मात्र पुद्धेश्य बना दिया गया कि बड़ा होकर उसको पैसा कमाना है उसके गुद्धी ही उसके काम आनी है और यही कारण है कि उसमें भावनात्मक्ता का बीजारोपन नहीं होता और उसके अभाव में वो निरंतर कथोर बनता जाता है अपने लक्षे के प्रती दिड़ बनता जाता है उसके जीवन का एक मात्र पुद्धेश्य रह जाता है केवल धनार जन अपने को समझना अपनी भावनाव को की कद्र करना दूसरे के मनों भावों को समझना आपस में तालमेल बिठा कर पुद्धेश्य की पूर्ती करना तभी हम सही मायनों में स्वेम को प्रदती युग का मानव केपाएगे मनुष्य के जीवन से जुड़ी समस्याओं और चुनोतियों से जूजने के लिए जब हम सकारात्मन सोच रखेंगे तभी उनका समाधान भूपाएगे भावनात्मत गुद्धी बत्ता का प्रियोग हम न केवर शिक्षा में बलकी परिवार में राजनीती में ब्यूरो क्रेसी में भी करते हैं शिक्षा के शेत्र में एक शिक्षत वा विद्यार्थी का आपसी संबंद एक दूसरे के प्रती विश्वास भावनात्मत गुद्धी मत्ता का परिचायक है इसके अभाव में विद्यार्थी जीवन की पहली सीड़े पर ही स्वेन को खो सकता है परिवार में एक दूसरे के प्रती संबेदन्शी होना आत्मसम्मान की रक्षा करना एक दूसरे का हाथ पकड़कर हर चुनोती का सामना करना भावनात्मत गुद्धी मत्ता है एक बड़े संस्थान को चलानी के लिए केवल बॉस की पूर्सी पर बैटकर आदेश पर आदेश पारित करना यी काफी नहीं बल्कि अपने स्थेयोगियों वाक्कर उचाहियों की क्या समस्या है आप कितना उनके प्रती संवेदन्शी हैं क्या उनके साथ उन्हें अपने परिवार का हिस्सा मानकर उनकी कठिनाईयों में साथ खड़े हैं उनके सुख दुख पे हिस्सा बटाते हैं ये सब बाते भी अत्यनतावश्य है और यही भावनात्मत उत्यमत्ता है कभी-कभी हम अपने जीवन में तनाव, भय, अकेला पन और अवसाद को महसूस करते हैं यही तनाव, यही अवसाद हमें हमारे जीवन को समाप्त कर देने तक के लिए प्रेदित करता है आज अनेक नव्यूवक, नव्यूवक क्या मैं तो यह कहूंगे कि 16-17 स्वाइटियाईयों के बच्चे पर आत्म हत्या कर रहे हैं क्या यह अम्रु उनकी आत्म हत्या करने थी? क्या उनका उनकी निराशा और अवसाद में हमारा यूगदा नहीं? यही कारण है आज हमने उने अकेला छोड़ दिया जो कि उन्हें इस स्थिती में ले जाता है कि उनके पास आत्मात्या करने के अत्रिक्त कोई उपाई नहीं मश्ता है ऐसे में यदि कोई व्यक्ति उन्हें सही प्रकार से समझाने वाला मिल जाता है चाहे वो उनका शिक्षक हो, चाहे वो उनका पड़ोसी हो, चाहे वो उसके मात्पिता हो या उसके मित्री प्रोना हो वो उने उन शडों से वापस जीवन की ओर ला सकते हैं ये है भावनात्मक मुद्धी मत्ता और ऐसे में यदि कोई हमारे साथ भावनात्मक इस तर से जुड़ जाता है तो हमारी परस्तितियां बदलने में देर नहीं लगती है वाल्मी की डाकू को वाल्मी की बनाने में किसका योगना था एक ऐसी मानसिकता का व्यक्ति जो प्रते दिन लोगों से लूट पाट करता था एक ऐसा व्यक्ति जो उलियों की माला पहन कर जंगल में खूंता था नरसंघार ही करता था उनका संकूर जीवन बदल गया वाल्मिकी ने रामायर लिखे तो अंगुली माल संत बन गया उसका कारण क्या है उन्हें सही समय पर सही निर्देश सही माधदर्शन देने वाले सब्त रिशी और महात्मा बुद्ध मिल गए जिससे उनका संपूर जीवन ही परिमाधित हो ये है भावनात्मत बुद्धिमत् इस संदर में मैं प्रधान मंत्री नरेद मोधी जी के अपने मन की बात कारिक्रम में एक कहीं एक छोटी से घटना के और संथ आपका ध्यान दिलाना चाहूँगे उन्होंने घटना का जिक्र किया था कि एक चार-पांच महिने का बच्चा जूने में लेटा था और उसकी माने जूले के उपर गूंगरू मांदे थे जिसे वैं थोड़ी-थोड़ी देन पर हाथ से बजा कर चली जाते थे थोड़े समय के बाद बच्चा अपने पैरों को उचका कर उसे हिलाने की कोशिश करने लगा यह है पुर्टी का विकास अब मां को ज्यादा देर काम करना पड़ता था वे एक टेप रिकॉर्डर बच्चे के पास रख देती उसमें सुरी लगाना बजाती जिससे बच्चा चुक हो जाए मगर ऐसा नहीं हुआ हार करमा ने टेप बंद किया और अपनी फटी और बेसुरी आवास में उसे लोरी सुनाई और बच्चा सो गया यह है भावनात्मत यह हमारे यह जो भावनाई है यह जो मा और बेटे का बच्चे का कनेक्शन हमने देखा यही कनेक्शन आज हमारे समाज की माम है हम उदास है तनाव में है तनाव में दूसरे का अपमान करने में लगे हैं कारण जाने है वो उदास क्यों है अपने एहंकार को परे रखकर मन की बात से को अपने आत्मिये से साजहा करें बात करेंगे तो हल निकलेगा समस्या दूर होगे और जीवन सफलता की योड कदम बढ़ाते करें हर समस्या का सवधान तीर तलवार नहीं होते आपने देखा होगा जब भी कोई राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के साथ युद्ध की तैयारी कर लेता है तब बीच में बातचीत के लिए समय निकाला जाता है मीटिंग्स बुलाई जाती है तारिखे तैय की जाती है क्यों तब दूराष्ट्र भावनात्मत बुद्धी मत्ता का प्रयोग करते हुए अपने अहम को समाप्त कर शांती पूर्वक समस्या के समाधान के विशय में वारता करते हैं और समाधान निकलता भी है क्योंकि मेरा संबंध शिक्षा और शिक्षाथी से है तो हमें मनों भावों को करीब से जानना होगा मैं तो कहती हूँ यह शिक्षकों का कड़तव में दीले बच्चों में अच्छे गुरों की समझ को विक्सित करने का दाइत्वर हम अध्याप्कों कही है स्वेम भी अपने क्रोध पर नियंत्रा रखकर विद्यार्थियों में प्रेव वह हमदर्दी के साथ बात्चीत का माहौल तयार करना होगा हम आज बच्चों के साथ ऐसी कक्षा में बैखे हैं जहां से उन्हें क्योंकि आज कक्षा में तो हमारे साथ नहीं है आज बच्चे हमसे दूर हैं पर उसी शिक्षर विधी के सहारे हमें उनके अंदर भावनात्मत गुद्धी मत्ता के गोड़ को मिक्सित करना होगा ताग यागी चलकर वे एक खुशाल परिवार के संस्थापक बने एक अच्छे व्यांसाई बने राष्ट्र निर्माता और राष्ट्र के कणधार बने तभी सच्चे अर्थों में वसुद्हयव कुटुम्दुकम की भावना साकार होगी और अंतराष्ट्रिये स्तर पर जो भी आच्छी समस्याएं हैं उनका समाधान निकले जाए अंत में अपनी वारी को विराम देते हुए मैसी भावनात्मत बुद्धी मत्ता के प्रती आशानमित होते हुए कुछ पंतियां जहना चाहूंगी तलवार मारती जिन्हें बासुरी उन्हें नया जीवन देवी जीवनी शक्ती के अभिमानी ये कमाल दिखलाता चल धर्ती के भाग हरे हुँगे भारती अम्रित बरसाएगी दिन की कराल दाहकता पर चांद में सुशितल चाहेगी ज्वाला मुखियों के कंठों में कलकंठी का आसन होगा जल्दों से लदा गगन होगा पूलों से भरा भुवन होगा बेजां यंत्र विरचित गुंगी मूर्तियां एक दिन बोलेंगी मूँ खोल खोल सबके खीतर शिल्पी तू जीट बिठाता चल शिल्पी तू जीट बिठाता चल धन्यवाल मूर्य भाओ